अब हम नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं इस प्रकार सोल करेंगे इन दोनों में क्या डिफ्रेंस है उसको हम बात करेंगे देखना यहां से आपका इक बात ज्याद रहना कि आपको पावर से कोई मतरब नहीं है आपको तो क्रिटिकल पॉइंट कहां से लेने हैं एक्स जो अंदर रिखे हुए हमको इक्कोल तो कर दो बस वही बात देखिए यह मैं नम लाइज मना देता हूँ minus infinitive और यहां पर infinitive ऐसे इसके लिए यहां पर क्या है minus infinitive और यहां पर क्या है आपको डार्ट साइं उस करना है और मैं आपको बोल दूँ कि जब आप इस ट्राइब के क्वेश्टन्स करो उस टाइम यह पंप्लीट है यह अगर यह तो आप यह मान के चलना कि यह चेप्टर आपको समझ में बिल्कुल भी नहीं आने वाला उसके बाद देखिए इस पर डार्ट साइब लगा थो यह मैंने बना दिया है और ऐसी में का लिखा लगा दिते हैं अब उसके बाद देखो देखो जब आपको यहां पर आ पावर क्या है और यहां पी क्या है डावकस यह उस त Het तो बता दूं कि यह प्लस मैनस प्लस जो मेरे बताएं है बूक कि उपर पावर लगी हुई नहीं है और जब पावर लगी हुई और जब ग्रेटानिक पड़्ट होता है तो वहाँ पर आप ऐसे साइब यूज करते हो तो आपका अंसर ये और ये वाला होगा ये आंसर नहीं होगा तो देखिए क्या होगा इसका एक्स विलोग श्टू धांस देखना मायना से इन्फिनिट्यू से इन्फिनिट्यू स्मॉल वेकिट लगा दिए हैं तक उसके बाद देखो वन पर क्या है डारफ सर्कल और जब डारफ सर्कल है तो वहाँ पर क्या आता है में तो ये लोग लोग और यांपर क्या हुप्लेट ब्लस आपर देखो यहां से घंस और 2 के उपर क्या है, 2, 2 क्या है, positive, 2 क्या है, even, even number है, तो positive का क्या है आएगा, positive, पस ये चीज मैं सिखाना चाहा रहा हूँ, कि जब आपको power even मिले, उस time जो sign पहले से आ रहा है, तो वो ही sign आगे आपको use करना है, plus, 2 पे देखा, 2 कहां से आया है, यहां से आया है, 2, तो 2 की power even, तो positive का positive रने वाला है, और 1, 1 के उपर क्या है, negative, x minus 1 equal to 0, x equal to 1, तो positive किसमे होगा, negative में, अफ greater than equal to 2 है, तो ये तो हमारा answer होगा नहीं, हमारा answer कुण से होगा, positive होगा, तो देखिए, x belongs to 1 से 2, और 2 से infinitive, infinitive पे क्या आप में साथ, small bracket और dark, ये जो dark circle इस पर क्या हैंगे, इस तरीके से add कर सकते हूँ, और union लेको, अब इसके आगे कैसे लिखा जाता है, उससे आपको अभी मतलब नहीं है, केवल मैं आपको इकना ही, अभी समझा रहा हूँ, कि कैसे आपको questions करना है, और इस पर हम और जादा set theory जब पढ़ेंगे, उस time में इस पर और जादा बात करने वाला हूँ, तो आपको इन पर समय में आगे होगा, कि जब power even हो, तो अगर आगे से positive sign आएगा, तो positive use करना, negative sign आएगा, negative use करना है, और अगर even all power है, तो आपको plus minus plus minus करते ही चलना है, कि और ये difference है, तो दोनों difference को मैंने समझा दिया है, ये चीज़ समझ भी आ गई, तो माले ना कि इस chapter का आपने 50% complete कर दिया है, अब आप next video देखिए,